Hi guys I am Ritvi और आज हम एक अनदर इंटरेस्टिंग लेसन के बाद साथ वापस आते हैं, जिसका नाम है Market for Goods. हमने पढ़ा है कि कैसे ब्रिटिश मैन्युफैक्चरर्स ने इंडियन मार्केट को टेक ओवर करने के लिए का अटेम्प्ट किया, कैसे इंडियन वीवर्स, क्राफ्ट्समैन, ट्रेड्स और इंडस्ट्रियलिस्ट ने कॉलोनियल कंट्रोल्स का विरोध किया, टैरिफ प्रोटेक्शन का डिमांड किया, अपना खुद का एक स्पेस क्रिएट किया और अपना मार्केट को एक्सटेंड करने का कोशिश किया फॉर द प्रोड्यूस। परंतु जब न्यू प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस होते हैं तो पीपल को एक परसुएट करना पड़ता है ताकि वो उनको ख़रीदे। उनको ऐसा लगना चाहिए कि उनको अच्छा लगता है वो प्रोडक्ट यूज़ करके। परंतु ये करा कैसे उन्होंने? एक तरह से न्यू कंज्यूमर्स हम क्रिएट करते हैं कि वो है एडवर्टाइजमेंट से। आप जानते हैं कि एडवर्टाइजमेंट्स प्रोडक्ट्स को डिज़ायरेबल और ज़रूरतमंद दिखाता है। एडवर्टाइजमेंट्स पीपल के माइंड्स को शेप करता है और उनके अंदर एक नया नए नए नीड्स प्रोड्यूस करते हैं, क्रिएट करते हैं। आज हम ऐसे दुनिया में रहते हैं जहाँ एडवर्टाइजमेंट्स पूरे और है चारों तरफ। वो न्यूज़पेपर्स में आते हैं, magazines, hoardings, street walls, television screens. परंतु हिस्ट्रीज में हम ऐसा पढ़ते हैं कि इंडस्ट्रियल एज के बहुत बिगनिंग से ही एडवर्टाइजमेंट्स ने एक इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले किया है मार्केट में प्रोडक्ट्स का जो प्रमोशन होता है उसको एक्सपैंड करने के लिए और एक न्यू कंज्यूमर कल्चर को शेप करने में। अब मैनचेस्टर इंडस्ट्रियलिस्ट ने इंडिया में क्लॉथ सेल करना शुरू किया था, तब उन्होंने अपने क्लॉथ के जो बंडल्स थे उस पर लेबल लगाना भी शुरू किया था। ये लेबल इसलिए ज़रूरी था क्योंकि ये बायर को प्लेस ऑफ मैन्युफैक्चर और नेम ऑफ द कंपनी से जान पहचान करवाता था और ये लेबल क्वालिटी भी मार्क करता था। व्हेन जब बायर्स देखते थे कि ये मेड इन मैनचेस्टर है, जो written in bold black letters लिखा होता था, तब ये एक्सपेक्ट करते थे कि ये पहनकर वो कॉन्फिडेंट फील करेंगे और ये ख़रीद कर भी। परंतु ये लेबल्स मेनली सिर्फ वर्ड्स और टेक्स्ट नहीं कैरी करते थे, ये बहुत समय इमेजेस भी कैरी करते थे जो बहुत सुंदर से इलास्ट्रेटेड थे। इन ओल्ड लेबल्स की वजह से ही हम वो आइडिया ग्रैस्प कर सकते हैं जिन जो मैन्युफैक्चरर्स के माइंड में चलता था, उनके कैलकुलेशंस और वो किस तरह पीपल को अपील करते थे। इंडियन गॉड्स और गॉडेसेस की तस्वीर बहुत समय के लिए रेगुलरली ये लेबल्स पर अपीयर हुआ करता था। ऐसा मानो कि जो एसोसिएशन था गॉड से दिखाकर एक ऐसा अप्रूवल मिल जाता था जो जो डिवाइन था जो गुड्स बेचे जा रहे थे उन पर। कृष्णा और सरस्वती की तस्वीर प्रिंट कर कर वो एक ऐसा इंटेंशन भी रखते थे ताकि वो फॉरेन लैंड में ये मैन्युफैक्चरर से वो कोई फेमिलैरिटी इंडियन पीपल से फेमिलैरिटी प्रोड्यूस कर सके। लेट नाइनटीन सेंचुरी से मैन्युफैक्चरर्स ने कैलेंडर्स प्रिंट करना शुरू कर दिया था ताकि वो अपने प्रोडक्ट्स को पॉपुलराइज कर सके। क्योंकि न्यूज़पेपर्स और मैगज़ीन की तरह ना की ना तरह कैलेंडर्स उन लोगों के थ्रू भी यूज़ हुआ करता था जो पढ़ नहीं सकते थे। ये टी शॉप्स और पुअर पीपल के होम्स में भी लगे रहते थे। वैसे ही जैसे ये बहुत सारे ऑफिसेज और मिडिल क्लास के अपार्टमेंट्स में रहते थे। और जो लोग ये कैलेंडर्स को अपने घर में या ऑफ़िस में हैंग करते थे, वो देखते थे ये advertisements day after day, year after year. और इन कैलेंडर्स में भी गॉड्स को दिखाया जाता था न्यू प्रोडक्ट सेल करने के लिए। जैसे भगवान की तस्वीर ने एक एडवर्टाइजमेंट्स और कैलेंडर्स को बहुत अच्छा एक रूप दिया था, वैसे ही बहुत सारे फिगर्स जो इम्पोर्टेंट पीपल के थे लाइक नवाब और एम्परर्स के, वो भी कैलेंडर्स और एडवर्टाइजमेंट्स को इम्पोर्टेंस देते थे। और बहुत समय ये ऐसा मैसेज आता था कि अगर आप इस रॉयल फिगर को रिस्पेक्ट देते हो तो ये आपको इस प्रोडक्ट को भी रिस्पेक्ट देना चाहिए। और यही कि ये प्रोडक्ट जब ये किंग्स से, किंग्स और रॉयल पीपल से यूज्ड हो रहा है तो इसका जो क्वालिटी है वो क्वेश्चन नहीं किया जा सकता है। जब इंडियन मैन्युफैक्चरर्स ने एडवर्टाइजमेंट्स को भेजा तो ये जो नेशनलिस्ट मैसेज था वो लाउड एंड क्लियर सबके पास पहुँचा, जो था कि अगर आप इस नेशन के बारे में केयर करते हैं तो ऐसे खरीद प्रोडक्ट्स खरीदो जो इंडियन ने बनाए हैं। एडवर्टाइजमेंट्स इस तरह एक व्हीकल बन गया जिसके थ्रू नेशनलिस्ट मैसेज स्वदेशी का पूरे और फैला। इससे हमारा ये चैप्टर एंड होता है और अब हम करेंगे थोड़ा सा कंक्लूजन कि हमने ये पूरे जो इंडस्ट्रियलाइजेशन इन इंडिया में क्या पढ़ा। Age of industrialization, age of industries ने एक मेजर टेक्नोलॉजिकल चेंज को बेसिकली माना, growth of factories, making of new industrial labour force. परंतु हैंड टेक्नोलॉजी और स्मॉल स्केल प्रोडक्शन मेनली एक इंपॉर्टेंट पार्ट रहा इस इंडस्ट्रियल लैंडस्केप का। Thank you.